इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिती पर निर्भर करती है और आपकी स्थिती और खराब हो सकती है. अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं. सबसे आम दुश्प्रभाव दस्थ, पेट दर्ध, पेट फूलना, मूह में सूखापन और सिर्दर्ध हैं. इनमें से अधिकान शस्थाई हैं और आम तोर पर समय के साथ हल हो जाती हैं. अपने चिकित्सक से सीधे संपर्क करें यदि आप इनमें से किसी भी दुश्प्रभाव के बारे में चिंतित हैं. यह दवा चक कर आना और नींद का कारण हो सकती हैं. इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती हैं, तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यक्ता हो. इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्यूंकि इससे आपकी नींद खराब हो सकती है. जीवन शैली में बदलाव जैसे ठंडा दूद पीना और गर्म चाय, कॉफी, मसालेदार भोजन या चॉकलिट से परहेज करना आपको बहतर परिनाम प्राप्त करने में मदद कर सकता है. इससे पहले कि आप इस दवा को लेना शुरू करें, अपने चिकित्सक को सूचित करना महत्वपून है कि क्या आप गुर्दे या जिगर की बीमारी से पीडित हैं. यदि आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं, तो आपको अपने डॉक्टर को भी बताना चाहिए. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, झाल झाल